देख रहे हैं सबी देश्कों का स्वागत करती हूँ आप देख रहे हैं हिंदी के समाचार समाचारों की शुरुआ से पहले एक नजराज के मुखे सुर्खियों पर आज श्री गुरु नानक देव जी की पुनेतिती का दिन श्री गुरु नानक देव जी की पुनेतिती पर गुर्द्वारों में पहुंची संगत देशफर में गुरु जी की पुनेतिती पर विशेश कायक्रम आयोचित पीम मोदी का निउयोक में भवे स्वागत कई महत्यपुन कायक्रमों में शामिल हुए मोदी प्रमु कमपनियों के सीओ के साथ पीम की बाचित इरान के कोईला खदान में मिथेन रिसाव से धमाका कई लोगों की हुई दर्दनाक मोद धमाके के समय काम कर रहे थे करीब सत्तर लोग और अब समाचर विस्तार से सिक्धरम के पहले गुरू श्री गुरु नानक देवची के आज पूरेते थी है श्री गुरुनानक देवची की पुनेतिती 22 सितंबर को मनाई जाती है और उनका जीवन और शिक्षाएं आज भी लोगों को प्रेद करती है उन्होंने सामाजी का समानता और चातिवाद के खिलाफ आवाज उठाई उन्होंने सिक्षों को सेवा भक्ति और सरल जीवन जीने की प्रेद ना दी गुरुनानक देवची ने लंगर की प्रथा की शुरुआत की जो समानता और भाईचारे का परतीख है आज भी हर गुर्द्वारे में लंगर का आयोजन किया जा रहा है हर साल 22 सितमबर को गुर्ष नानग द्यवजी की पूने दिथी पर विशेश कारिकम आयोज़ित किय जाते हैं लंगर गुरुवानी का पाथ और भजन किरतन जैसे कारिकम देश भर में किये जा रहे हैं श्री गुर्द्वारा साहिब में संगत पहुंच रही है और गुरु साहिब के चरनों में रतास की जा रही है। श्री गुर्द्वारा साहिब में संगत पहुंच रही है। बेज़े गए धमाके के समय वहां करीब सतर लोग काम कर रहे थे। यह पहला मौका नहीं है जब इरान के खनन उध्योग में इस तरह का हासा हुआ है। 2013 में दो अलगलग खदानों में 11 शर्मिकों की मौत हुई थी। कई घटनाओं में 20 शर्मिकों की जान चली गई थी और 2017 में कोईला खदान के धमाके में कम से कम 42 लोगों की मौत हुई थी। जब मौकश्मीर में चुनाओं के बीच केंद्री ग्रह मंत्रिय मिशा ने बड़ा एलान किया है एक चुनाओी कारिका में उन्होंने मुस्लिम तिहारों पर फ्री गैस सिलिंडर देने की बात गही है। उन्होंने कहा कि बीजेपी के संकल पत्र के तहट हर घर में सबसे बड़ी आयूँ वाली महिला को सिलाना 18,000 रुपे दिये जाएंगे। काकिया मगनी वीरों के लिए 20 प्रशत कोटा देंगे और जम्मु कश्मीर में 5 लाग सरकारी नोक्रिया देंगे। जुर्दराज के बच्चों को लेप्टॉप और टैबलेट भी दिये जाएंगे। उन्होंने काकि मोदी सरकार ने जम्मु कश्मीर से आंतकवाद को खत्म किया है और युवाओं को लेप्टॉप दिया है नाकी पत्थर। मैं आपको कहना चाता हूँ कि हम हर घर में एक सबसे बड़ी आयू वाली महिला को 18,000 रुपिये का चेक साला ना देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी अठारा हजार रुपिये का चेक सीधा आपके बेक एकाउंट में आ जाएगा और इद के मौके पर मौरम के मौके पर दो गैस के सिलिंडर मुप्त दिये जाएंगे दो गैस के सिलिंडर यहाँ पर जो किसान है उसको अभी मोदी जी 6,000 रुपिया भेज रहे है मुर्तुजा भाई को जिता दो यह 6,000 रुपिया दस अजार करने का काम हमारे मुर्तुजा भाई करेंगे उसी के बिजली बिल जो है उसकी दर पचास प्रतिसात हम कर देंगे पचास प्रतिसात उसी बिजली दरों की पचास प्रतिसात कर देंगे और 500 युनिट तक प्री ऑप कौस बिजली देने का काम भी बाद दिना जन्नू में मेट्रो लगाएंगे तवी में रिवर्ट बनाएंगे और यहाँ पर पुँच रजोरी की पहाड़ियों में पहलगाउं जैसा ही एक नया परियर्टन का सहर बनाकर यहाँ पर मेंडर पुच रजोरी में परियतन को बढ़ावादा है भाईो बेनो सत्तर साल तक इन्होंने जम्मू के इस लके को न्याय किया है मैं आपको कह कर जाता हूँ दुनिया भर का परियतन अगर मेंडर, पूंच, रजोरी, डोडा में नाया तो आप कहना कि अमिद भाई आप सच नहीं बोलते हो यहाँ पर परियतन का बढ़ाने का काम हम करेंगे हमने अगनी वीर जो होंगे इसको 20 प्रतिसत कोटा देंगे और 5 लाख सरकारी नोकरिया यहाँ पर जम्मू कस्मीर में देने का काम भाई किये जनता पार्टी करेंगे उत्तर परदेश के मुख्यमंति योगी तिनाथ आज हर्याना दोरे पर हैं सियामय योगी तिनाथ यहाँ पर होने वाले विधानसभा चुनौब के लिए परचार करने पहुंचे हैं और जन सबा को संबोधित कर रहे हैं सियामय यहाँ पर निरवाना विधानसभा, राय विधानसभा और असंद विधानसभा शेतर में जनसभाकर भाजपा परत्याश्यों के पक्ष में महौल बनाने में जुटे हुए हैं हर्याना में भाजपा और कॉंग्रेस के बीच कड़ा मुकाबला है और योगी इस मुकाबले को जीतने के लिए चुनावी परचार में कूद पड़े हैं बता दे की सियाम योगी भाजपा के स्टार पर चारक माने जाते हैं अब हर्याना चुनाव में भी उनकी एंट्री हो गई है जहां। जनसभा को संबोधित करते हैं और अपनी पार्टी के लिए परचार करते हैं। उई यूपी के मुख्या का स्वागत पूरी गरम जोशी के साथ हुआ उनकी सुख्षा के मदे नजर भी तैयारियां की गई। जनसभा के दोरान भारी पुलिस बलते नात किया गया चपे चपे पर नजर रखी जा रही है। देरने लगता है उस प्रभुराम के नाम से कांग्रेस और इन लोग को ही परिसानी होती थी। अगर आजादी के तत्काल बाद आयोध्या में राम मंदिर का निर्मान नहीं हो पाया। तो इसके लिए इस से कलर रिजम का लबादा ओडने वाले तल जिम्मेदार हैं। जिनका एक ही प्रियास था एन केन प्रकारेण भारत की आस्ता का अपमान करना। भारत के महापुर्सों का अपमान करना। कांग्रेस भी और इन लोबी लगातार जीवन भर यही कारे करती रही। वैन और भाईयों इससे बड़ा और क्या हो सकता एक और अयोध्या में प्रवु राम लला के भव्य मंदिर का निर्मान का कारेश सब्पन्वार राम लला विराजमान है। और दोसरी तरफ अयोध्या के इंटरनेशनल एरपोर्ट का नाम तरकाल दरसीरिसी महरसी बालमी की जी के नाम पर करने का काम भी प्रधानवंत्री मोधी जी ने किया। प्रवु और भाईयों मैं इसी लिए कह रहा हूँ, यह कांग्रेस हो या इन लोग एक जितने वी दल है। यह अपने प्रिवारबाद में इत्ते मस्त हैं। यह कभी बाबा साथ बीमराम बेट कर का अपमाण करते हैं। कभी प्रभु राम का अपमान करते हैं प्रभु स्री कृष्ण का अपमान करते हैं भारत की सुरक्सा में सेध लगाने का कारे करते हैं और अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए सुरक्सा इनके लिए कोई माइने नहीं रखती मुखे बंदरी की शबद लेने के बाद आदिशी का पहला बयान सामने आ है उन्होंने कहा कि केज़िवाल को फिर से सियम बनाना है आदिशी ने कहा कि मैं अपने गुरू और दिली के बेटे अरविन केज़िवाल का धेनावाद करती हूँ जिनने मुझे यह जिम्हेदारी द देंगे खेर अब आगे देखना होगा कि आदिशी अपनी नई भूमिका में कौन सी नीतियां और सुधार लाती है और वेकिस परकार से दिली के लोगों के पेक्षाओं को पूरा करती हैं उनकी नेतर तो शमता पर ना सिरो पार्टी बलकि पूरे दिली की जनता की नजरे ह पिहांस में सबसे लोक्त्रिय मुख्यमंत्री अर्विंद के जरिवाल जी आम आदनी पार्टी के निता मेरे भड़े भाई और राजनेतिक गुरू अर्विंद के जरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूं कि उन्होंने मुझे पर भरोसा किया और मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौंपी, दिल्ली के लोगों की देखरेक की जिम्मेदारी सौंपी है। लेकिन आज मैंने मुख्यमंत्री के तौर पे शपत ग्रहन्ड जरूर किया है। लेकिन ये मेरे लिए हम सब के लिए एक बहुत भावुक्षण है जब अर्विंद केजरिवाल जी दि के मुख्यमंत्री नहीं क्योंकि भारतिय जनता पाटी की केंद्र सरकार ने अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ शड्यंत्र रचा उन पर जूटे मुकदमें लगाए उनको इन जूटे फरजी मुकदमों में गिरफतार किया उनको छे महीने से जादा जेल में रखा उनको तोडने की उनको दबाने की हर संभव कोशिष करी लेकिन अर्विंद केजरिवाल जी टूटे नहीं अर्विंद केजरिवाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी एक ऐसे कानून में जमानत दी जिसमें पी एमेल ने में जमानत मिलना लगबग ह consumभ होता है और सुप्रीम को जी की गिरफतारी एक दुर्भावना के तहत हुई थी ये कहां कि केंद्र सरकार की एजनसी सी बी आई एडी पिंजरे में बंद एक तोते की तरह हैं जो सिर्फ अपनी मालिक की आवाज में बोलती हैं मुझे नहीं लगता कि इस देश के इतिहास में या शायद इस दुनिया क इतिहास में ऐसा कोई नेता रहा होगा ऐसी इमानदारी और नहतिक्ता की मिसाल रही होगी चो आज अर्विंद केजरीवाल में देश और दुनिया के सामने रखी है अब हम सभी दिल्ली वालों को मिलकर एक ही काम करता है अर्विंद केज्रिवाल जी को फिर से फरवरी में होने वाले चुनाव में दिल्ली का मुख्यमंतरी बनाना है अगर दिल्ली के लोग अर्विंद केज्रिवाल जी को दिल्ली का मुख्यमंतरी नहीं बनाते तो जो फ्री बिजली आज दिल्ली वालों को मिल रही है भारतिय जंता पाटी अपना शड्य अंतर रच के उसको खतम कर देगी जो सरकारी स्कूल अर्विंद केजरी वाल जी ने सुधारे हैं वो फिर से बधाल हो जाएंगे मोहला क्लिनिक बंद हो जाएंगे हस्पतालों में इलाज बंद हो जाएगा महिलाوں की फ्री बश यातरा बंद हो जाएगी तो दो करोड दिल्ली वालों को मिलकर फिर से अर्विंद केजरी वाल जी को दिल्ली का मुक्हेमंत्री बनाना है अगले चार महीने के लिए मेरा यही काम रहेगा जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुंच कर जांच की तो यह मामला सामने आया लड़की की पहचान महालक्ष्मी के रूप में होई है मौल रूप में बिहार की रहने वाली यह महिला करीब 4-5 महिने पहले ही शिफ्ट होई थी वे अपने पती के साथ आप से जगड़े की वज़े से लग रहती थी पुलिस को सुन दे है कि यह हत्या करीब एक सब्ता पहले हुई होगी वही डोक सिक्वाइड और फोरेंसिक एक्सपर्ट ने भी घटनासल का दोरा किया पुलिस ने मामले की जान तो शुरू कर दी है पर इस हत्या ने यह सवाल खड़ा कर दिया है कि आखिर इतनी हैवाने कैसे कड़ डालते हैं यह हवान बिहार में ट्रेन हासा रुकने का नाम नहीं ले रहा बीते दिनों बिहार के बकसर किशन गंजर मुझफर नगर जिले में हुए ट्रेन हासे के बाद एक बार फिर से भारते रिल्वे विवाग में हड कम अचिया बिहार के मुझफर पूर जिले में एक बार फिर से ट्रेन हासा हुआ है जहां मुझफरपूर पूर पूरे स्पेशल ट्रेन का इंजन बेपट्री हो गया इस हासे में मुझफरपूर समस्तिपूर रेल लाइन के बीच इंजन के कुल 6 चके पट्री से उतर गए खटना की सूचना मिलते ही डी सीम समयत कई धिकारी मोके पर पहुंचेर करमचेरों से बेपट्री होए इंजन को पट्री पर लाने का काम करवाया पता दे कि मुझफरपूर में एक हफ़ते के भीते दूसरा ट्रेन हासा हुआ है अभी दो दिन पहले ही मुझफरपूर के नारायनपू स्टेशन के कुछ दूरी पहले ही एक माल गाड़ी की छे बोगियां बेपट्री हो गई थी दब दरजन बर गाड़ियां अलगलग स्टेशनों पर रुकी रही हैं और अब फिर हुए इस हासे ने विभा की चिंता को और बढ़ा दिया है अमनिसर में एक व्यक्ति ने खुद को गोली मार कर आत्मत्या कर ली शायर के हैरिटेल स्ट्रीट पर घूम रहे व्यक्ति ने वहां सुरक्षा के लिए तेनाथ पुलिस कर्मी की सरकारी पिस्टल शीन कर खुद को गोली मार दी गोली लगने से घायल व्यक्ति की मौत हो गई फायरेंग के दोरन वहां अरकमलच के और वही बड़ी संख्या में लोग वहां मचूद थे जो सहम गई सुचना मेंते ही समंदित थाना पुलिस खटना सल पर पहुंचे और मामले की चानबिन की जा रही है खटना सुबे की है जब शिरी दरबार साही में माथा डेकनी आएक व्याइपी के सुरक्षा कर्मी से वहां पर घूम रहे है परवासी ने पिस्तोल चीन लिया और जब तक कुछ समझ आता तब तक व्यक्ति ने सरकारी रिवॉल्वर से खुद को शूट कर दिया जखमी हालत में उसे तुरन्त होस्पिटल पहुँचा पुँचा रही है लेकिर वहां पर उसकी मोत हो गई तो आप देख रहे थे हिंदी के समाचार और ने समाचारों के साथ फिर से हाजर होंगे तब तक के लिए देखते रहिए चड़दी कला टाइम टीवी और मुझे दीजे जाज़त थन्यवाद तो आप देखते रहे जाज़दी के समाचार